नमस्कार मित्रों, इतिहास गवाह है कि जब जब धर्म पर संकट आया, कोई ना कोई रूप में भगवान इस पृथ्वी पर जन्म लेते हैं और अधर्मियों का सर्वनाश करते हैं। एक समय पहले महाराणा प्रताप योद्धा का जन्म हुआ, एक समय पहले छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म हुआ। ये दो नाम सुनते ही मुगलों के पैरों की नीचे की जमीन सरक जाती थी। ये दो नाम सुनते ही अच्छे अच्छे लांडों के पसीने छूट जाते थे। ये वो दो महावीर थे। वैसे तो भारत में ऐसे महापुरुषों का बहुत सारे महापुरुष जन्म लिए हमारे भारत देश में। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हो या पृथ्वीराज जी चौहान हो, ऐसे कई धर्मभक्त, ऐसे कई देशभक्त। लेकिन आज उन महापुरुषों के बारे में जब सुनने को मिलता है, इतिहास पढ़ने को मिलता है, तो आज के तीन महापुरुषों का नाम हमें याद आता है। और आज की जो मुगलों की जो नाजायज औलादें हैं, पता है किसका नाम सुनते ही इनके पैरों की जमीन की, इनके पैरों के नीचे की जो जमीन है ना, वो हिल जाती है। पता है ये तीन नाम? Modi जी, Amit Shah जी और योगी जी। ये तीन नाम सुनते ही औरंगजेब की नाजायज औलादों, जो औलादें हैं ना आज, जो भारत माता की जय नहीं बोलते, जो वंदे मातरम का गीत नहीं गाते, उनके पसीने और उनके छक्के छूट जाते हैं ये तीन नाम सुनते ही। तो मैंने आपको कहा ना कि जब जब धर्म और देश पर संकट आता है, कोई ना कोई महापुरुष देश की रक्षा के लिए, धर्म की रक्षा के लिए इस पृथ्वी में जन्म लेते हैं। सो आज ये हमारे तीन महापुरुष हैं जिनके कर कमलों द्वारा धर्म और देश सुरक्षित है।
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.